दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, RAILWAY, PSC, POLICE, TEACHER exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लग गई आग जमाने में तो बचा क्या है, अगर बच गया मैं तो फिर जला क्या है। मेहनत से ही यहाँ सब कुछ मिलता है दोस्तों, इन हाथों की लकीरों में रखा क्या है। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 4 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलती रहे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट हौसला जरूर बढ़ाएं। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने सभी मित्रों के साथ, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों एक एक क्वेश्चन सभी govt exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए आप वीडियो को आखिरी तक स्किप न करते जरूर देखें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कौन आयुध कारखानों के महानिदेशक और आयुध निर्माणी बोर्ड के अध्यक्ष यानी चेयरमैन बन गए हैं? तो दोस्तों आयुध कारखानों के महानिदेशक और आयुध निर्माणी बोर्ड के अध्यक्ष बन गए हैं सौरभ कुमार। ठीक है, सौरभ कुमार ऑप्शन बी। दोस्तों सौरभ कुमार ने 1 जनवरी 2019 को कोलकाता में आयुध निर्माणी महानिदेशक और आयुध निर्माणी बोर्ड के चेयरमैन का पदभार इन्होंने संभाल लिया है। और वह दोस्तों 1982 बैच के आयुध निर्माणी सेवा के अधिकारी, ठीक है, भारतीय आयुध निर्माणी सेवा के अधिकारी हैं। तो ये आप याद रखिएगा। आपको बता दें दोस्तों कि वह रक्षा खरीद के लिए भारतीय ऑफसेट नीति को तैयार करने में 2003-4 की रक्षा खरीद प्रक्रिया में मेक प्रक्रिया को तैयार करने में शामिल थे। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। आयुध कारखानों के महानिदेशक और आयुध निर्माणी बोर्ड के चेयरमैन बन गए हैं Saurabh Kumar, option D correct हो जाएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस हवाई अड्डे को प्रवेश के लिए अधिकृत आव्रजन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया है? यानी कि इमिग्रेशन चेक पोस्ट, आव्रजन यानी इमिग्रेशन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया है। तो ये किया गया है दोस्तों वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ठीक है, ऑप्शन बी। दोस्तों पोर्ट ब्लेयर का जो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, भारत में प्रवेश निकेश निकास के लिए अधिकृत अप्रवासन चेक पोस्ट के लिए जो है इसमें घोषित किया गया, यानी इमिग्रेशन चेक पोस्ट के रूप में इसको घोषित किया गया है। और दोस्तों यह हवाई अड्डा जो है पोर्ट ब्लेयर हवाई अड्डे को सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान और आव्रजन सुविधाओं के लिए खोलेगा। ठीक है, इमिग्रेशन फैसिलिटीज़ के लिए ओपन करेगा। दोस्तों आपको बता दें कि अप्रवासन चेक पोस्ट के लिए पुलिस अधीक्षक अंडमान और निकोबार पुलिस को नागरिक प्राधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, यानी इमिग्रेशन चेक पोस्ट के लिए पुलिस ऑफिसर पुलिस अधीक्षक अंडमान निकोबार पुलिस को जो है नागरिक प्राधिकारी के रूप में इसमें नियुक्त किया गया, ठीक है। तो आव्रजन चेक पोस्ट के रूप में किस हवाई अड्डे को घोषित किया गया है? पोर्ट ब्लेयर का जो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, इमिग्रेशन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा क्वेश्चन थर्ड है, रमाकांत आचरेकर का 2 जनवरी 2019 को मुंबई में निधन हो गया, वह प्रसिद्ध क्या थे? तो दोस्तों प्रसिद्ध कोच थे, ठीक है, ऑप्शन है। दोस्तों आपको बता दें कि क्रिकेट कोच रमाकांत आचरेकर का 2 जनवरी को मुंबई में निधन हो गया। दोस्तों वह सचिन तेंदुलकर के क्रिकेट कोच थे और दोस्तों उन्होंने 1990 में उन्हें खेलों में उत्कृष्ट कोच के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कब? 1990 में, याद रखिएगा। और दोस्तों उन्हें 2010 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया, ठीक है, पद्मश्री अवार्ड से। और उसके अलावा 2010 में उन्हें स्पोर्ट्स इलस्ट्रेटेड द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया, ठीक है। तो रमाकांत आचरेकर का निधन हो गया, प्रसिद्ध कोच थे सचिन तेंदुलकर जी के, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ काफ़ी महत्वपूर्ण है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सचिव सेक्रेटरी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का सचिव सेक्रेटरी बनाया गया है प्रमोद कुमार सिंह को, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों इनको इससे पहले जो पीके सिंह थे, ठीक है, पीके सिंह थे, और आपको बता दें कि सचिव सभी वैधानिक सूचनाओं को बनाने या प्राप्त करने या किसी भी औपचारिक संबंध में प्रवेश करने के लिए आयोग के नोडल अधिकारी के रूप में कार्य करेगा, ठीक है। दोस्तों ये जो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना कब हुई थी? 14 अक्टूबर 2003 में। 14 अक्टूबर 2003 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की। और इसके चेयरमैन कौन है वर्तमान में? तो दोस्तों कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का वर्तमान चेयरमैन है अशोक कुमार गुप्ता। कौन है? अशोक कुमार गुप्ता। इसका उद्देश्य क्या है इस आयोग का? स्वच्छ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है, ठीक है। तो इतने आप पॉइंट जरूर याद रखिएगा। इनका नया सचिव आयोग को बनाया गया है प्रमोद कुमार सिंह को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, national geo spatial award for excellence 2017 life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये किया गया है जयंत कुमार घोष को। दोस्तों आपको बता दें कि Indian society for remote sensing ने आईआईटी के प्रोफेसर जयंत कुमार घोष को national geo spatial award for excellence 2017 यानी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार दोस्तों उन्हें भू स्थानिक विज्ञान और अनुप्रयोगों के विकास के उनके योगदान के लिए दिया गया, ठीक है। तो याद रखिएगा national geo spatial award for excellence 2017 life time achievement award से सम्मानित किया गया है आईआईटी के प्रोफेसर जयंत कुमार घोष को, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरस्वती नदी के कायाकल्प के लिए हरियाणा गवर्नमेंट ने कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दी है?
तो दोस्तों सरस्वती नदी के कायाकल्प के लिए हरियाणा गवर्नमेंट ने दी है ग्यारह परियोजनाओं को मंजूरी दी, ठीक है, इलेवन, ठीक है। और इसमें दोस्तों सोम नदी पर सोम सरस्वती बैराज, सरस्वती जलाशय और आदि बद्री बाँध का निर्माण शामिल है, जो यमुना की एक सहायक नदी है, ठीक है, जो शिवालिक पहाड़ियों से उत्पन्न होती है। दोस्तों आपको बता दें कि इस परियोजना को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हरियाणा सरस्वती विरासत विकास बोर्ड के द्वारा अनुमोदित किया गया था, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर, मनोहर खट्टर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, पाकिस्तान के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों पाकिस्तान के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है जस्टिस आसिफ सईद खोसा, ठीक है। तो ये आप जरूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान के सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश हैं और पाकिस्तान के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट है दोस्तों आरिफ अलवी हैं और पीएम है इमरान खान। कौन है पीएम? इमरान खान है। तो ये आप याद रखिएगा। पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद। तो पाकिस्तान के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किससे नियुक्त किया गया है? जस्टिस आसिफ सईद खोसा, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, तीन जनवरी 2019 को कौन देश की सबसे बड़ी संपत्ति प्रबंधन कंपनी बन गई है? H D F C mutual fund, ठीक है, H D F C mutual fund, option B. दोस्तों तीन जनवरी को H D F C mutual fund ने देश की सबसे बड़ी संपत्ति प्रबंधन कंपनी बनने के लिए ये आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल को जो पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। देखिए दोस्तों जो एच डी एफ सी है ये three point three five lakh crore रुपए की संपत्ति का प्रबंधन करता है, जबकि आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल जो है ये three point zero eight lakh crore रुपए थी, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात करें एच डी एफ सी की, तो एच डी एफ सी का फुल फॉर्म होता है housing development finance corporation. H D F C की स्थापना कब हुई थी? अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में। मुख्यालय इसका मुंबई में है। वर्तमान में जो इसके एम डी हैं दोस्तों एच डी एफ सी बैंक के, वो है आदित्य पुरी, ठीक है। एम डी याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। तो तीन जनवरी 2019 को देश की सबसे बड़ी संपत्ति प्रबंधन कंपनी बन गई है H D F C mutual fund. इसने I C I C I prudential mutual fund को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये कुछ पुराने क्वेश्चन दोस्तों मैं आपके रिवीजन के लिए लेकर आया हूँ, तो आप इसको देखिए। देखिए निम्नलिखित में से किसे दिसंबर 2018 में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो किया गया है सुधीर भार्गव को, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सुधीर भार्गव को नया मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है, तो ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कैटरियाना ग्रे, जिन्होंने मिस यूनिवर्स 2018 खिताब जीता है, किस देश से संबंधित है?
तो ये फिलीपींस से संबंधित है, ठीक है, फिलीपींस की है ये कैट्रियोना ग्रे। इनको 17 दिसंबर को मिस यूनिवर्स दो अठारह खिताब अपने नाम किया है। और दोस्तों पिछले साल किसने जीता था? तो ले नील पीटर्स, डेमी लेनील पीटर्स ने जीता था, जिन्होंने इनको ताज पहनाया है। तो लेटेस्ट याद रखिएगा, मिस यूनिवर्स दो अठारह का खिताब किस देश से संबंधित है जो कैट्रियोना ग्रे ने जीता है? फिलीपींस की हैं। और मिस वर्ल्ड की अगर बात करें दोस्तों, मिस वर्ल्ड दो अठारह किसने जीता है? मिस वर्ल्ड दो अठारह का ताज मिला है वैनेसा पेंस डी लियोन को, ठीक है, वैनेसा पोंस डी लियोन को, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये मैक्सिको की है, जो मिस वर्ल्ड दो अठारह है वो मैक्सिको की है, Vanessa Ponce de Leon, Miss World याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, badminton world tour final trophy दो अठारह खिताब जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बनने गौरव किसे हासिल हुआ है? पीवी सिंधु, ठीक है, भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने दोस्तों इन्होंने badminton world tour final trophy खिताब जीत लिया है और ये पहली भारतीय खिलाड़ी बनने गौरव हासिल लिया है। फाइनल में इन्होंने जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह से किसे सम्मानित किया गया? अमिताभ घोष को, ठीक है, अमिताभ घोष को दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है, किसे दिसंबर दो अठारह में भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान यानी film and television institute of India F T I I के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बृजेंद्र पाल सिंह को, ठीक है, बृजेंद्र पाल सिंह को नियुक्त किया गया है। तो आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। दोस्तों मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया दोस्तों विनोद कुमार यादव को, ठीक है, वी के यादव को नियुक्त किया गया था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। आप देख ले दोस्तों आज का सवाल क्या है हमारा, आज का क्वेश्चन है हमारा, एल आई सी का अंतरिम चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप एल आई सी के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लिखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा फटाफट कमेंट करिए दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के साथ, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, ठीक है। चलिए, और दोस्तों इसके अलावा हमने एक audio lecture बनाया है रिवीजन करने के लिए, वर्तमान में कौन क्या अधिकारी है भारत में, तो इसका लिंक मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पे आप क्लिक करके ज़रूर सुन लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा वो। इसके अलावा पिन कमेंट, कमेंट बॉक्स में पिन में कर दूंगा आप कमेंट को, तो आप उस कमेंट में लिंक में क्लिक करके आप audio lecture सुन सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।